हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टू द point में। मैं Reena Ma'am आप लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा जो सेक्शन चल रहा था वो हमने textile का शुरू किया था। ओके, textile का शुरू किया था। हालांकि आज बहुत गैपिंग के बाद आज मैं textile पे आई हूँ। थोड़ा प्रॉब्लम की वजह से क्लास नहीं ले पाई थी, तो उसके लिए सॉरी। और इसके बाद अब जो हमारा क्लासेस होगा ये बिल्कुल क्या होता है, ये बिल्कुल कंटिन्यू रहेगा। हम लोग इसमें textile देख रहे थे, तो textile में हमने आपको कई वीडियो बना के दिया है, कई जिसमें कि मैंने textile में पहले सबसे पहले वीडियो में आपको सिलेबस पे डिस्कस किया है। तो किस पे डिस्कस किया है तो आप लोग बताएंगे कि सबसे पहले हम लोगों ने सिलेबस पे डिस्कस किया है। उसके बाद फिर दूसरा जो हमारा चैप्टर था उसमें हमने जो फाइबर यानी रेशे के रेशे के प्रकार के बारे में हम लोगों ने बात किया है। ठीक है, रेशों के जो प्रकार थे उसके बारे में बात किया है। Then फिर हमारा अगला वीडियो जो है वो हमने किस पे पढ़ा था, तो कपास का पढ़ा था। क्या पढ़ा था? कपास का। और कपास में हमने क्या पढ़ा था, तो कपास में सबसे पहले हमने उसका Introduction पढ़ा था, फिर उसके स्टेप्स को पढ़ लिए थे, बाद में उसकी जो विशेषताएं होती हैं हमने विशेषताओं को देखा था। ठीक, तो इस तरह से हमने देखा था। और प्लस हमने इसमें क्या किया था, तो आप लोगों का टेस्ट भी हो गया था। ठीक है, लाइव टेस्ट मैंने जितने यानी कि कपास से बनने वाले जितने क्वेश्चन होते हैं उन सारे क्वेश्चनों को मैंने आप लोगों के आप लोगों से जो है सॉल्व भी कराया था लाइव टेस्ट में। ओके, तो आ, कहने का मतलब इतना है कि हमने आपको सिलेबस पूरा सिलेबस डिस्कस कर लिया है। समरप कर रहे हैं, इसलिए समरप कर रहे हैं जो है हम लोग का क्लास जो है ये काफ़ी दिन हो गया तो गैपिंग हुए हुए, तो इसलिए तो हम आपको एक समरप कर रहे हैं कि हमने आपको फर्स्ट वीडियो में आपका सिलेबस यानी TGT PGT की सिलेबस में आपको क्या पढ़ना है वो सारे डिस्कस मैंने किया था। Then हमने आपको जो है फाइबर के वर्गीकरण को पढ़ाया था। उसके बाद फिर हमने कपास के बारे में डिस्कस किया था। आज आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है तो आप लोग बताएंगे। आज का टॉपिक हमारा लिनन का होगा। किसका होगा? तो लिनन का होगा। और उसके बाद लिनन का होगा और लिनन के बारे में हम लोग आज जानेंगे। तो लिनन को भी सबसे पहले हम लोग इसके बारे में क्या पढ़ेंगे, तो सबसे बारे सबसे पहले हम लोग लिनन का Introduction देखेंगे, यानी कि उसका देखेंगे कि लिनन हमें कहाँ से प्राप्ति हो रही, कैसे हो रही। तो आप सबको पता है कि लिनन एक क्या है, तो आप लोग बताएंगे लिनन एक प्राकृतिक क्या है, तो आप बताएंगे एक प्राकृतिक रेशा है। ओके, क्योंकि जब हम लोगों ने रेशे का वर्गीकरण पढ़ा था तो आप लोगों को पता है रेशे को हमने जो है अगर देखा जाए तो रेशे को कितने भागों में बांटा था? दो बांटा था। एक आपका क्या था? प्राकृतिक था और एक क्या था? कृत्रिम था। और प्राकृतिक में भी आपके तीन थे, तो वो तीन कौन थे तो आप बताएंगे। एक वनस्पतिक जगत से प्राप्त होने वाला रेशा था, दूसरा आपका प्राणी जगत से प्राप्त होने वाला रेशा था और तीसरा खनिज था। ठीक, तो इस तरह से हमने रेशे का वर्गीकरण पढ़ा था। तो हम लोग इस समय जो पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे हैं, ओवरऑल की अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या पढ़ रहे हैं, प्राकृतिक रेशे की बात कर रहे हैं। और प्राकृतिक रेशे में वो भी किस पे डिस्कस कर रहे हैं, तो हम वनस्पतिक जगत में रेशे देख रहे हैं। वनस्पतिक जगत भी आपके तीन प्रकार के हो जाते हैं। ओके, आप लोग को याद होगा तीन प्रकार के हो जाते हैं। पहले में आपका बीज से प्राप्त होने वाला आता है, दूसरा जो है तना और तीसरा आपका क्या था, पत्ता। ठीक, तो ये तीन होते हैं। तो इस समय जो हमारा डिस्कस कर चला है, हमने बीज में किसको देखा था, तो बीज में हमने कपास को देखा था। किसको देखा था? कपास को देखा था। और अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, तो इस समय जब हम लोग अब शुरू कर रहे हैं तो ये हम किस किसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो तने के तने से प्राप्त होने वाले रेशों के बारे में आज बात करेंगे। तो लिनन आपका क्या है, तो एक तने से प्राप्त होने वाला क्या है, रेशा है। क्या है, तो आप बताएंगे तने से प्राप्त होने वाला रेशा है। तो सबसे पहले लिनन की बात करेंगे तो ये कैसे रेशा है, तो बताएंगे प्राकृतिक रेशा है। और प्राकृतिक रेशे में ये कैसा रेशा है, तो बताएंगे वनस्पतिक जगत से प्राप्त होने वाला रेशा है। ठीक, वनस्पतिक जगत से प्राप्त होने वाला रेशा है। और वनस्पतिक जगत में भी कैसा है, तो ये तने से प्राप्त किए जाने वाला रेशा, यानी तने से प्राप्त होता है लिनन का। ठीक, उसके बाद अगर हम लोग बात कर लें यहीं पे कि लिनन का जो पौधा, लिनन जो होता है वो किस पौधे से प्राप्त होता है, तो आप लोग क्या बताएंगे कि लिनन का जो हमें रेशा मिलता है वो किस पौधे पौधे से मिल रहा है, तो बताएंगे फ्लैक्स नामक पौधे से मिलता है। क्या मिलता है? फ्लैक्स नामक जो पौधा होता है उससे हमें लिनन के जो है रेशे प्राप्त होते हैं। और लिनन को ही हम लोग क्या कहते हैं, सन कहते हैं। सन के नाम से भी लिनन को जाना जाता है। इस बात को बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अगर हम लिनन की बात कर लें कि ये जो फ्लैक्स नामक पौधा है, इसका अगर हम लोग बात कर लेते हैं, क्या बात कर लेते हैं, वनस्पतिक नाम क्या होता है, तो आप लोग इसको वनस्पतिक नाम में क्या बताएंगे, क्या बताएंगे, तो यूनी यूसी टेडेशियम, यूसी टेडेशियम, ठीक, यूसीटेडेशियम इसका क्या होता है, वनस्पतिक नाम होता है। इसको याद रखिएगा, ये आप लोगों के पेपर में पूछा जाता है। ये क्या है, वनस्पतिक नेम है आपका, किसका है, तो जो फ्लैक्स का पेड़ होता है, फ्लैक्स के पौधे जो होते हैं उसको किस फ्लैक्स नामक लिनन के जो मतलब रेशे होते हैं उसको फ्लैक्स नामक पौधे से प्राप्त किया जाता है। अगर इसकी हम जो है वनस्पतिक नाम देखें तो यूसी टेडेशियम इसका रासायनिक वो जो है वनस्पतिक नाम होता है। तो इतनी बात आप लोग जान लेंगे कि अगर ये फ्लैक्स ओवरऑल हम फ्लैक्स के बारे में बात कर रहे हैं तो ये कैसा रेशा है, प्राकृतिक है। और प्राकृतिक में ये आ, किसका है तो आप बताएंगे वनस्पतिक है और किससे प्राप्त कर रहे हैं, तो ये तने से हम प्राप्त कर रहे हैं। किस पौधे से प्राप्त कर रहे हैं तो फ्लैक्स नामक पौधे से प्राप्त कर रहे हैं। इसका वनस्पतिक नाम यूसीटेडेसियम होता है। ठीक, इतनी बात हम लोगों ने देख लिया। अगर अगर हम चलिए इतनी बात, उसके बाद अगर हम लोग इसके इतिहास की बात कर लेते हैं किसके बारे में, तो अगर हम इतिहास की बात करते हैं, लिनन का इतिहास हम लोग देखते हैं तो इतिहास में क्या देखेंगे कि ये बहुत ही प्राचीन काल से, ठीक है, प्राचीन काल से ही किसका प्रयोग हो रहा है तो आप लोग बताएंगे लिनन का प्रयोग किया जा रहा है बहुत ही प्राचीन काल से। लगभग अगर हम बात करें कितना, तो लगभग जो है लगभग दस हजार, ओके, दस हजार जो है वर्ष पूर्व ये इसका जो साक्ष्य देखा जाए तो लगभग ये कितना दस हजार पूर्व जो है पुराना है। ये पाषाण युग में ही, ठीक है, किसमें, तो पाषाण युग में इसका साक्ष्य हमें प्राप्त होता है। किसमें होता है, तो पूर्व जो पाषाण युग था उसमें ही हमें लिनन की जानकारी मिलती है, ठीक है। और मिस्र में अगर हम लोग बात करें मिस्र में, तो मिस्र जो है मिस्र में भी इसके साक्ष्य मिलते हैं। वो कहाँ के मिलते हैं तो आप बताएंगे कि जो, जो महान, जो महान राजाएं होते थे, ठीक, जो राजाएं होते थे, राजाएं होते थे वो जब उनकी मृत्यु हो जाती थी, ओके, जब उनकी मृत्यु हो जाती थी तो जो उनका शव होता था, शव, जो शव होता था, ठीक है, उस शव को क्या करते थे कि लिनन के कपड़े में, ठीक है, किसमें, तो लिनन के कपड़े में एक लेप लगाकर इसको रख देते थे। क्या करते थे, इसको रखते थे और कहाँ पे रखते थे, तो पिरामिडों में, ठीक है, पिरामिडों में इसको सुरक्षित करके रखा जाता था। पिरामिड, ठीक, जो उनका पिरामिड होता था, यानी कि जो उनका एक पिरामिड इस तरह से जो आकार होता है, जो एक महल होता है, इसी को पिरामिड कहते हैं। तो इन पिरामिडों में क्या कर किया जाता था, जो महान राजाएं होते थे मिस्र में, जब वो मर जाते थे तो उनकी शरीर को एक लेप लगा के लीलन के कपड़े में लपेट के रखा जाता था और उस उसको क्या कहा जाता है, मम्मी, मम्मी कहा जाता है। तो यहाँ से भी हमें मिस्र से भी क्या होता है, मिस्र से भी हमें लिनन के रेशों की जो है जानकारी मिलती है। अगर वहीं पे हम लोग किसकी बात कर लें, अगर हम लोग बात करते हैं आगे, तो जो हमारा बाइबिल होता है, यानी ईसाई धर्म का जो बाइबिल होता है, क्या होता है, तो आप बताएंगे जो बाइबिल होता है इसमें भी इसका उल्लेख मिलता है, इसमें भी इसका उल्लेख मिलता है। इसमें क्या करते थे कि जो मंदिर के, ठीक है, जो मंदिर की आ, मंदिर के जो गेट होते थे वहाँ पे इसे पर्दों के रूप में इसका प्रयोग किया जाता था, लिनन के कपड़ों का, इसीलिए इसे पवित्र रेशा भी कहा जाता है। ठीक है, इसे पवित्र रेशा के नाम से भी जाना जाता है। रूस में भी इसका प्रयोग होता था, ठीक है, रूस में भी इसका प्रयोग किया जाता था। अगर हम लोग यहीं पे आगे बढ़ते हुए यानी कि इसके इतिहास के बारे में आगे बात करते हैं तो इतिहास के बारे में देखें तो हमारे भारत में इसका साक्ष्य कहाँ से मिलता है, तो हमारे भारत में बौद्ध काल जब था, ठीक है, भारत की बात करते हैं तो इस समय बौद्ध काल में काल के जो भिक्षुक होते थे, कौन होते थे, तो जो भिक्षुक होते थे ये लोगों का जो वस्त्र होता था, लबादा जिसे बोला जाए, तो ये लोग इसको लिनन के कपड़े को ही धारण करते थे। ठीक है, लिनन के कपड़े को धारण करते थे। तो हमने इतिहास में आपको क्या बताया कि इतिहास बात करें तो लिनन हमारा एक प्राचीन काल का रेशा है और इसका साक्ष्य लगभग दस हज़ार वर्ष पूर्व का है, क्योंकि इसके साक्ष्य जो है हमें पूर्व पाषाण युग में आ, मिलते हैं। ठीक है, इसके साक्ष्य हमें पूर्व पाषाण युग में प्राप्त होते हैं। अगर हम मिस्र की बात करें तो मिस्र में भी इसके साक्ष्य मिलते हैं, क्योंकि जब यहाँ पे मिस्र में की बात कर लिया जाए तो मिस्र में क्या होता था कि जो राजाएं होते थे, जो राजा होते थे, महान राजाएं होते थे, जब उनकी डेथ हो जाती थी, वो मर जाते थे, तो उनके जो शव होते थे उस पर एक प्रकार के लेप लगा के लिनन के कपड़े में लपेट कर रखा जाता था और उसे क्या कहते हैं, तो उसे ममी के नाम से जाना जाता है। क्या कहते हैं, ममी कहते हैं। तो और भारत में और जो ये ईसा मसीह का जो मतलब जो वो था बाइबिल था, इसमें भी लिनन के किसका, तो लिनन के वस्त्रों का जो है उल्लेख मिलता है। अगर हम लोग भारत में बात करते हैं आगे, मतलब अपने इतिहास के आगे बढ़ते हुए अगर हम भारत की बात कर लेते हैं तो हमारे भारत के जो बौद्ध काल में जो बौद्ध भिक्षुक हुआ करते थे, उनके जो लवादे यानी जो शरीर के ऊपर वस्त्र धारण किए होते थे वो भी किसके होते थे, लिनन के होते थे। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या देख लिया, लिनन का इतिहास देख देखा। अब आगे हम लोग बढ़ेंगे। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। आप लोग इसको नोट डाउन जरूर करिएगा, क्योंकि जितना मैं टॉपिक पढ़ाती हूँ बिल्कुल एकदम पॉइंट का बताती हूँ, कोई इधर उधर का नहीं बताते हैं, तो बिल्कुल इसको डाउनलोड जो है नोट डाउन जरूर करिएगा। ओके, चलिए आगे अगर हम लोग लिनन की बात कर लेते हैं तो लिनन को देखिए कई नामों से जाना जाता है। ठीक है, लिनन की बात करते हैं तो आप लोगों का जैसे कि हम लोग कपास की बात कर लेते हैं तो कपास को क्या कहा जाता है, जो है रेशों का राजा कहा जाता है। अगर रेशम की बात करते हैं तो वस्त्रों की रानी किसे कहा जाता है, रेशम को। उसी तरह से इसे भी कई नामों से जाना जाता है। अगर इसके कई नामों को हम लोग देख लेते हैं। तो पहले इसे सबसे पहले देखिए, ये पवित्र रेशा कहा जाता है। अभी मैंने आपको बताया कि इसे पवित्र रेशा क्यों कहा जाता है, क्योंकि जो आ, मन मतलब बहुत हमारे इतिहास में जो हमारे पूजा गृह होते थे, यानी कि जो मंदिरें होती थी, उनके यहाँ पर्दों के रूप में इसे प्रयोग किया जाता था, इसलिए इसे क्या कहते हैं, पवित्र रेशा भी कहा जाता है। ओके, और देखिए एक ये क्या होता है, ये प्राचीनतम रेशा भी है। तो ये बहुत, यानी कि अभी मैंने बताया कि आप लोगों का रेशा ये क्या है, बहुत ज़्यादा पुराना है, लगभग लगभग कितना, तो दस दस हज़ार वर्ष पूर्व का ये रेशा होता है, इसलिए इसे प्राचीनतम रेशा भी कहा जाता है। आगे अगर हम देखें तो इसे शांति का, ठीक, शांति का सूचक भी कहा जाता है। और इसे किस नाम से जाना जाता है, तो इसे बिलासता का रेशा या बिलासता का घोतक कहा जाता है। बिलासता का क्यों कहा जाता है, बिलासता का क्यों कहा जाता है, तो आप लोग बताएंगे। बिलासता का इसलिए कहा जाता है क्योंकि लिनन के वस्त्र में जितने मतलब ओवरऑल जितना हम लोग इसका रेशा तैयार करने में जो हम लोग का एफर्ट लगता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, तो इस वजह से ये बहुत महंगे होते हैं। तो उस समय जो अ, अमीर लोग होते थे उन वही लोग इसका प्रयोग करते थे, इसलिए इसे बिलासता का घोतक भी माना जाता है। और इसे क्या कहा जाता है, वैभव का रेशा भी कहा जाता है। ठीक है, वैभव का हो गया आपका, वैभव का हो गया आपका, ठीक, वैभव का रेशा कहा जाता है। ऐश्वर्य का रेशा भी इसे कहा जाता है, ऐश्वर्य का रेशा के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो किन किन नामों से इसको हम जानते हैं, इससे देखिए क्या कहते हैं, इसको श्वेत भी कहा जाता है, क्योंकि श्वेत श्वेत होता है, ये उज्जवल होता है, ठीक, इसे उज्जवल भी, श्वेत, उज्जवल अनेक नामों से जाना जाता है। तो आप लोगों ने यहाँ पे क्या देखा कि लिनन की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो लिनन को किन किन नामों से जाना जाता है, तो सबसे पहले इसे पवित्र रेशा भी कहा जाता है, पवित्र रेशा के नाम से जाना जाता है। इसे ही प्राचीनतम रेशा भी कहा जाता है, ठीक, इसे शांति का सूचक माना जाता है, इसे वैभव और प्लस आपका ऐश्वर्य का जो है रेशा भी माना जाता है, और इसे बिलासता का रेशा भी कहा जाता है। ठीक, तो इतने नामों से आप लोग का क्या जाना जाता है, तो आप लोग बताएंगे रेशे को, लिनन का जो वस्त्र होता है उसे जो है इतने नामों से हम लोग जानते हैं। ये आप लोगों के पेपर में पूछा जाता है, तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट यही है कि प्लीज़ इसको नोट डाउन जो है नोट डाउन ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये आप लोग के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर एक पॉइंट इसे क्वेश्चन बने हुए हैं, पेपर में पूछा जाता है। कौन सा रेशा है जिसे पवित्र कहा जाता है, आपको बताना पड़ेगा। लिनन होता है या प्राचीनतम रेशा किसे कहा जाता है, आपको बता बताना होगा, लिनन कहा जाता है। ऐश्वर्य या वैभव का रेशा किसे कहते हैं, तो आपको बताना होगा, लिनन को कहा जाता है। ठीक, I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग अगर लिनन के बारे में और आगे बात करते हैं तो हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक, लिनन के बारे में अगर हम लोग आगे बात कर लेते हैं तो लिनन की जो एक बुनाई होती है, अगर हम लोग लिनन की बात करते हैं तो इसकी बुनाई जो है एक कला है। ठीक, एक कला के रूप में माना जाता है क्योंकि इसकी बुनाई बहुत ही ज़्यादा जो होता है टफ होता है। और यहीं पे लिनन की एक बात और जान लीजिए कि लिनन को ठंडक या ताजगी का रेशा भी कहा जाता है। कि किसे, तो इसे ठंडक ताग ताग जो है आप लोगों का लिनन और ताजगी का रेशा भी कहा जाता है। क्यों ऐसा होता है, तो ये बात आप लोग जान लीजिए कि ये ठंडक पहुंचाता है। इसीलिए तो जो शव होते थे, मिस्र के जो शव होते थे, क्या होते थे, तो मिस्र के जो शव होते थे इसीलिए इनको किस में लपेट के रखा जाता था, लिनन में रखा जाता था। और इसीलिए ये मतलब इसे क्या कहते हैं, तो मम्मी के नाम से जाना जाता है। ठंडक पहुंचाती थी तभी हम लोग उस पर लिनन का कपड़े को लपेट के रखते थे ताकि जो है वो ठंडक रहे, बना रहे, उसमें से स्मेल ना आए। इसलिए इसे ठंडक और ताजगी का भी प्रतीक माना जाता है इस रेशे को, लिनन को। ठीक है, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ेंगे तो इसे एक नाम से और जाना जाता है, तो वो किस नाम से जाना जाता है, शर्म साध्य। अब आप लोग पूछेंगे मैम ये श्रम साध क्या होता है, तो श्रम साध का मतलब कि बहुत ही ज़्यादा इस पे एफर्ट करना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है इसको बनाने में, इसीलिए श्रम साध भी इस रेशे को कहा जाता है। ठीक है, इसीलिए इसे कहा जाता है। जैसे कि अगर हम लोग इसकी बात कर लेते हैं तो इसके उत्पादन की अगर हम लोग बात करें तो इसकी खेती करने के लिए हम लोगों को सात वर्ष का यानी सात वर्ष का समय लगता है इसको तैयार करने में। और इसको फिर उसके बाद इसमें इसको गलाना पड़ता है, इसके ऊपर गलाना पड़ता है, इसके अंदर जो ए, हाँ एक और आप लोग का कि इसमें एक क्वेश्चन आप लोग का पूछा जाता है, इसको नोट कर लीजिएगा कि लिनन में कौन सा गोंद पाया जाता है। तो आप लोग बताएंगे कि लिनन में जो गोंद पाया जाता है वो कौन सा होता है, तो पेप्टिन नामक गोंद होता है। कौन सा होता है, तो पेप्टिन नाम नामक जो है गोंद आप लोगों का पाया जाता है। ठीक, तो इसी जो ये गोंद होता है इसको ही गलाने, इसको सड़ाने में जो आ, मतलब पूरा समय लगता है, बहुत ही ज़्यादा इसमें मेहनत लगता है। लगभग काम इसमें जो है हाथों से ही करना पड़ता है, इसलिए इसे श्रम साध के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसके बनाने में बहुत ही ज़्यादा परिश्रम करनी पड़ती है। ठीक है, अगर हम इसके उत्पादन की यहीं पे बात करते हैं किसके बारे में, तो उत्पादन की बात कर लेते हैं। ठीक है, उत्पादन की बात करेंगे तो इसका उत्पादन कब होता है ये आपको बताना है। तो उत्पादन की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पे होता है, तो रूस में होता है। और सबसे अच्छी किस्म, ठीक है, अच्छी किस्म का कौन जो है किस्म की बात करेंगे, जो किस्म होती है वो कौन उत्पादन करता है, तो आप बताएंगे आयर। ठीक है, कौन करता है, तो आयरलैंड करता है। इस बात को भी नोट डाउन कर लीजिएगा। सबसे ज़्यादा उत्पादन आपका कहाँ हो रहा है, तो रूस में हो रहा है। और अच्छी किस्म की बात करेंगे तो कौन कर रहा है, तो आप बताएंगे आयरलैंड कर रहा है अच्छी किस्म। यहाँ पे उत्तम किस्म की होती है। अगर हम लोग यहीं पे बात करें किसकी, तो फसल चक्र की बात कर लेते हैं किसकी, तो आप बताएंगे फसल चक्र के बारे में बात करते हैं। तो अभी हमने आपको बताया कि इसके फसल चक्र में बहुत ही ज़्यादा लंबा समय लगता है, लगभग कितना, तो आप बताएंगे लगभग सात साल लगता है, सात साल लगता है, जिसमें कि छः साल आपका क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ खेत की तैयारी करनी पड़ती है, यानी खेत को तैयार करने में, खेत को तैयार करने में छः वर्ष लगता है। और एक वर्ष क्या लगता है, तो एक वर्ष सिर्फ एक साल क्या लगता है, तो फसल को तैयार करने में, फसल यानी बुआई के बाद, बुआई के बाद जो है फसल को तैयार करने में एक साल का समय लग जाता है। मतलब क्या हुआ कि कुल मिला के आप लोगों का सात साल लग रहा है। सात साल में छः साल सिर्फ क्या होता है, खेत को तैयार करने में लगता है। अब खेत को तैयार करने में क्या लग, क्यों लगता है, क्योंकि अगर हम लोग बात करें इसकी मिट्टी की बात कर लेते हैं, ठीक है, मिट्टी कैसी चाहिए होती है, तो मिट्टी आप लोगों की दिख रहा है हो, ठीक, मिट्टी इसमें भुरभुरी ज़रूरी होती है, भुरभुरी मिट्टी की ज़रूरत होती है, इसलिए इस खेत को पहले ऐसे परती, अगर जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि परती छोड़ दिया जाता है, तो परती ऐसे पहले छोड़ दिया जाता है, कुछ दिनों तक उसे ऐसे खो छोड़ देते हैं, बार-बार उसकी जुताई करते रहते हैं, जिसमें उसमें ऑक्सीजन वगैरह अच्छे से मिल जाते हैं, ठीक। तो मिट्टियाँ क्या होती हैं, भुरभुरी हो जाती हैं। इसके लिए क्योंकि इसकी खेती के लिए हमें कैसी मिट्टी की ज़रूरत होती है, तो भुरभुरी मिट्टी की ज़रूरत होती है। तो इसलिए छः साल तक खेतों को ऐसे ही परती छोड़ दिया जाता है और हर वर्ष उसमें जुताई जो है गुड़ाई करते रहते हैं तो इससे खेत अच्छे से तैयार हो जाता है। इसलिए इसमें जो है खेत तैयार करने में छः वर्ष का समय लगता है, ठीक है। और क्या कहते हैं, भुरभुरी और उपजाऊ मिट्टी की ज़रूरत होती है। तो जब इसको बार बार आप लोग इसमें क्या कर रहे हैं, जुताई कर रहे हैं, गुड़ाई कर रहे हैं, तो जितनी बार मिट्टी इधर से उधर होती है उसमें ऑक्सीजन वगैरह और ऐसे पड़े रहने से उसमें उर्वरक, उसकी उर्वरा शक्ति जो है बढ़ जाती है। इसलिए क्या होता है कि इसमें सात साल का वर्ष लगता है। अगर हम लोग यहाँ पे जलवायु की बात कर लें, ये तो आपकी मिट्टी की बात हो गई, ठीक है। अगर हम जलवायु की बात करते हैं, इसको ऊपर मिटाते हैं, जलवायु की बात कर लेते हैं कि जलवायु कैसा चाहिए। जलवायु इसके लिए, तो इसके लिए सम जो है आप लोगों का समशीतोष्ण जो है, सम हाँ समशीतोष्ण जलवायु की ज़रूरत पड़ती है। कैसी? समशीतोष्ण जलवायु की इसके लिए ज़रूरत होती है। और अगर उसके बाद बात करें पानी की बात कर लेते हैं हम लोग, किसकी बात करेंगे? पानी की। तो पानी की इसकी क्या ज़रूरत ज़रूरत होती है, पानी इसे कैसा चाहिए होता है ये आपको बताना है। तो पानी जो होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, तो पानी सबसे ज़्यादा इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। ज़्यादा के साथ कैसा होना चाहिए, तो ताज़ा होना चाहिए, ताज़ा होना चाहिए प्लस बहता हुआ होना चाहिए, यानी कि वो धीरे धीरे बहता रहे, पानी रुके नहीं, ठीक। बहता पानी और साफ पानी की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो ये हमने किसके बारे में बात किया, इसकी खेती के बारे में, इसके उत्पादन के बारे में बात किया कि उत्पादन की बात करें तो सबसे पहले अगर हम फसल इसका उत्पादन देख लें तो सबसे पहले उत्पादन क्या होगा, सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन कर रहा है, आपका रूस कर रहा है। और अगर वहीं पे हम लोग अच्छी किस्म की बात करते हैं तो अच्छी किस्म आपका आयरलैंड कर रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें इसके फसल चक्र की कि इसके फसल चक्र कितने दिन में फसल बन के तैयार होता है, यानी लिनन का रेशा कितने दिन में तैयार हो जाता है, तो आप लोग बताएंगे सात साल लगता है इसमें, छः साल सिर्फ इसके खेत को तैयार करने में लगता है और एक साल फसल उगाने में, ठीक है। मतलब लिनन की बीज को बोने और प्लस उसके पेड़ को तैयार होने में एक वर्ष का समय आपका लगता है। क्यों इस इतनी लंबी समय ले रहा है, यानी कि छः साल क्यों खेत की तैयारी करने में, खेत तैयार करने में लग रही है, तो इसकी नीड जो होती है, अगर इसकी आवश्यकता की बात करें, इसकी नीड जो होती है वो क्या होती है, भुरभुरी मिट्टी की होती है। भुरभुरी और उपजाऊ मिट्टी इसे चाहिए होता है, इसलिए ये क्या होता है, छः साल का समय इसके खेत को तैयार करने में लगता है। किस जलवायु में ये पैदा होता है, जहाँ की जलवायु आपकी क्या होती है, समशीतोष्ण और नर्म नर्म होती है, वहीं पे जहाँ पे नमी युक्त होती है उसी जलवायु में जो है लिनन की खेती की जाती है। ओके, और इसे पानी की कैसी आवश्यकता होती है, तो ज़्यादा पानी चाहिए, ताज़ा चाहिए, ठीक है, और बहता हुआ प्लस साफ, तो इतनी ज़्यादा इसकी आवश्यकता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, इसे इसीलिए श्रमसाध्य रेशा भी कहा जाता है। ओके, अब आप लोग को ये बात क्लियर हो गया होगा कि इसे श्रमसाध्य रेशा क्यों कहा जाता है। ठीक है, तो ये बात आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिए कि सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ हो रहा हो रहा है, रूस में सबसे अच्छी उत्पादन, आय, आयरलैंड में। इसका फसल चक्र जो है सात साल का होता है, छः साल खेत तैयार करने में लगता है, एक साल सिर्फ और सिर्फ उसके फसल को बीज बोने से रेशा तैयार होने तक वो लगता है। मिट्टी की कैसी आवश्यकता होती है, भुरभुरी और उपजाऊ। जलवायु कैसा होना चाहिए, जहाँ की जलवायु समशीतोष्ण हो, नमी युक्त हो, वैसी जलवायु इसकी आवश्यकता होती है। जल ताज़ा चाहिए और ज़्यादा भी चाहिए, मात्रा में भी ज़्यादा हो, ताज़ा हो, बहता हुआ हो और साफ पानी की आवश्यकता इसे होती है। ओके, आई होप आप लोगों को इतनी बात तो समझ में आ गई होगी, जितना मैंने आप लोगों से डिस्कस किया आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे हम लोग लिनन के बारे में देख लेते हैं, इसका पेड़ कैसा होता है। अगर हम लोग लिनन के पेड़ की बात करें तो लिनन का जो पेड़ होता है वो एकदम सीधा होता है। ठीक, कैसा होता है, सीधा होता है और बीच-बीच में ऐसे गांठ होती है। अगर हम लोग बात कर लें तो जैसे गन्ने का पेड़ होता है उस तरह होता है, और इस तरह से ऐसे इसमें ऐसे कहीं-कहीं पे ये नुकीली पत्तियां कुछ होती हैं, ऐसे करके पत्तियां होती हैं। ठीक, और यहाँ पे फूल लगे हुए होते हैं। क्या होते हैं, फूल, और इसके बीज यहाँ पे लगते हैं। और इसके, हाँ, एक बात और आप लोग याद रख लीजिए, ये दो प्रकार के इसके बीज, पेड़ होते हैं। एक कैसा होता है तो एक सफ़ेद फूल वाला होता है, और एक जो होता है वो कैसा होता है, नीला फूल वाला होता है। तो जो नीला फूल का होता है इससे उत्तम किस्म के रेशे प्राप्त होते हैं। ठीक है, और ये जो होते हैं इससे जो है थोड़ा से निम्न प्रकार के रेशे, ठीक है, निम्न प्रकार के रेशे इससे मिलते हैं सफ़ेद फूल से। इससे थोड़ा मोटे कपड़े बनते हैं। ठीक है, तो लिनन के, और लिनन के पेड़ को दो, दो वजह से उगाया जाता है। कुछ जो है रेशों की प्राप्ति के लिए करते हैं, कुछ जो है खेती जो है रेशों की प्राप्ति के लिए होता है, तो कुछ के लिए बीज की प्राप्ति के लिए भी लिनन की खेती की जाती है। और इस बीज से तेल निकाल के, जैसे आप लोगों का वार्निश हो गया, ग्रीस हो गया, तो इन सब चीज़ों का इसके बीज से तेल निकाल के इसकी खेती की जाती है। और जो ये गांठ आपका दिख रहा है, ठीक है, जो ये गांठ दिख रहा है, यहीं पे क्या होता है, पेप्टिन नामक गोंद होता है, जो कि पानी में भिगो के इसको क्या किया जाता है, तोड़ने या गलाने का काम किया जाता है। तो पेप्टिन नामक गोंद इसमें पाया जाता है। आप लोग का क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, पेप्टिन नामक गोंद किस रेशे में पाया जाता है, तो आप लोग बताएंगे लिनन में पाया जाता है। ये आप लोग का तना होता है।
ओके, ये जड़ हो गया, फूल हो गया, दो प्रकार के फूल होते हैं। अब ये देखिए पेड़ की लंबाई जो है, अगर इस पेड़ की लंबाई की बात कर लें तो लंबाई की बात कर रहे हैं पेड़ की, ओके, रेशे की बात नहीं हो रही, यहाँ पे पेड़ की बात हो रही है कि जो लिनन का पेड़ होता है कितना लंबा होता है, तो लगभग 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 40 इंच लंबा होता है। क्या होता है? 40 इंच लंबा इसका पेड़ होता है। और अगर यहीं पे इसके लिनन की बात, ओ सॉरी रेशा की बात करें, रेशे की लंबाई कितनी होती है, तो आप लोग बताएंगे रेशे की लंबाई जो है ये 15 से 20 इंच का होता है। ओके, 20 इंच का होता है रेशा। इससे जो रेशे प्राप्त होते हैं वो क्या होते हैं, 20 इंच के होते हैं। लेकिन इसको मापा किस में जाता है, तो मापा इसको स्टेपल में ही जाता है। ठीक है, स्टेपल में ही मापा जाता है इसको। किसमें मापा जाता है, तो स्टेपल में ही रहता है, इसको काउंट स्टेपल में ही किया जाता है। और आप लोगों से पूछा जाए कि स्टेपल में सबसे लंबा रेशा कौन सा है, ठीक है, स्टेपल में सबसे लंबा रेशा कौन सा है, तो आप लोग क्या बताएंगे, लिनन होता है। क्या होता है, लिनन का रेशा मापा तो स्टेपल में जाता है। ठीक, छोटे रेशे का हम लोग काउंट किस में करते हैं, स्टेपल में करते हैं। और फिलामेंट आपका सबसे लंबा रेशा होता है, तो ये प्राकृतिक रेशे का सबसे लंबा रेशा स्टेपल है। ठीक, ये 15 से 20 इंच इसकी लंबाई होती है। पेड़ की लंबाई कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने पेड़ की लंबाई 40 इंच बताई है, लेकिन जो इससे रेशे प्राप्त हो रहे हैं वो कितना है, 15 से 20 इंच के प्राप्त होते हैं। ठीक है, इतनी बात आप लोग को क्लियर हो गई होगी। बहुत ही ज़्यादा ये क्या होता है, पेड़ जो है बहुत नर्म होता है, तो इसे काटा नहीं जाता है, इसको जड़ से उखाड़ लिया जाता है और गट्ठर बना के इसको पानी में भिगोया जाता है। अब आगे हम लोग देखिए, आज हम लोगों ने पूरा इसका एक इंट्रोडक्शन पढ़ा कि लिनन कैसा रेशा है, इसका इतिहास क्या है, इसके क्या-क्या नाम है, इसको किन-किन नामों से जाना जाता है, ठीक, इसका उत्पादन कैसे होता है, कैसी जलवायु चाहिए इसे, कैसी मिट्टी चाहिए, कैसा जल चाहिए, ठीक, और इसके पेड़ के बारे में ये सारे डिस्कस आज हम लोगों ने कर लिया है। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। ओके, अब हम जो है आगे जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि लिनन जो होता है, लिनन से, लिनन के पेड़ से रेशा कैसे बनाया जाएगा, पूरा उसका प्रोसेस को, उसकी प्रक्रिया को हम लोग को पढ़ना है। ठीक है, प्रक्रिया को हम लोग को पढ़ना है, तो प्रक्रिया के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि चैप्टर बहुत बड़ा है तो तीन पार्ट में आप लोग का आएगा। मैंने इसमें पूरा इंट्रोडक्शन आप लोग को लिनन का दिया है, आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। मैंने टू the point एकदम बिल्कुल बताया है, कोई भी इधर उधर की नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अगर हम TGT PGT की बात करें तो उनके लिए भी है, प्लस ये हमारे जो एकेडमिक बच्चे हैं यानी कि जो बीए क्लास में हैं उनका तो ये फर्स्ट पेपर है, तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वहीं पे बात करें BA second जो BA फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं, ओके, BA फर्स्ट ईयर का उनका जो सेकंड सेमेस्टर है उसमें भी उनका फर्स्ट पेपर क्या है, textile है। तो ये आ, सभी के लिए, चाहे वो एकेडमिक लेवल पे पढ़ रहे हों, चाहे आप लोगों का जो है कंपटीशन लेवल पे पढ़ रहे हो, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, अच्छे से लिख लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लिनन के रेशे के बनने की प्रक्रिया यानी प्रोसेस को देखेंगे। ओके, आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी कि प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। ओके, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।